और आइए अब आपको सीधे लिए चलते हैं BJP के हेडक्वार्टर, जहां इसकी पीसी चल रही है।
मित्र बंधुओं को बहुत बहुत अभिनंदन। चंद दिनों पहले अमेरिका में, बल्कि दो दिन पहले ही अमेरिका में Rahul Gandhi के इंटरव्यू को सुन रहा था, तो ए को लेकर, इंडी अलायंस में ए को लेकर काफ़ी वायरल हो रहा है। और आप सब भी युवा हैं, हम भी युवा हैं, मज़े तो हम भी लेते हैं। तो जो इंडी अलायंस में किसी ने पूछा ये इंडिया है तो फिर ए क्या है, तो rahul बाबा कुछ देर सोचते रहे कि ए क्या है। कुछ देर सोचने के बाद उनको याद आया कि ए अलायंस है। आज उजागर मैं करता हूं कि आखिर rahul बाबा ये पाँच सात मिनट क्यों सोचते रहे कि ए क्या है। कहीं ना कहीं rahul बाबा सोच रहे थे ए फॉर अपीजमेंट है, ए फॉर अपराध है, या ए फॉर एरोगेंस है। क्योंकि आज अगर इंडी अलायंस में देखा जाए तो सही मायने में आज तीन विषयों को लेकर यह Press Conference हो रहा है। ए फॉर अपराध, आज टीएमसी का अपराध बंगाल में। ए फॉर अपीजमेंट, आज कांग्रेस पार्टी का अपीजमेंट शिमला हिमाचल प्रदेश में। और A for arrogance of Congress party और कुछ इंडिया अलायंस के बाकी घटक दल जो सीजेआई जैसे महत्वपूर्ण संस्थान को भी राजनीति से ऊपर नहीं रखते हैं, राजनीति में घसीट कर लाते हैं। गणपति पर्व जैसे महत्वपूर्ण पर्व को भी राजनीति से ऊपर नहीं रखते हैं, राजनीति में घसीट के लाने का एरोगेंस उनके मन में होता है। तो today's Press Conference is on three A's, A for अपराध, A for appeasement and A for arrogance. पहला विषय है बंगाल का। दो चिट्ठी आप कल से देख रहे हैं। एक चिट्ठी है sub divisional court Diamond Harbour का, जहां डायमंड हार्बर, ये वही डायमंड हार्बर है जहां से अभिषेक बनर्जी, ममता बनर्जी के भाईपो जो हम लोग कहते हैं नेफ्यू, अभिषेक बनर्जी जहां से सांसद हैं, जहां खुलेआम गुंडागर्दी होती है, जहां उनका अपना एक संसार है, उस संसार में अपने आप को वो राजा मानते हैं। वहां ना पुलिस की चलती है, ना कानून का चलता है, ना वहां जजेस की चलती है, वहां किसी की दबंगई चलती है तो वो ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी की चलती है। तो उसी डायमंड हार्बर के सब डिविजनल कोर्ट के तमाम जो जुडिशियल अधिकारी है, उन्होंने 8 सितंबर 2024 अर्थात इसी रविवार को घटित हुए एक घटना के विवरण को चिट्ठी और पत्राचार के रूप में सब डिविजनल कोर्ट को लिखा है और बाद में 24 परगना के सब डिविजनल कोर्ट के अधिकारी ने, जुडिशियल ऑफिशियल ने उसी पत्र को अपने कमेंट्स के साथ हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार के पास एक बहुत, मैं तो कहूंगा हिंदुस्तान के जुडिशियल इतिहास में ऐसा बहुत कम हुआ होगा कि इस प्रकार का कंप्लेंट राज्य सरकार के खिलाफ की गई है। आप देख सकते हैं कि जो सब डिविजनल कोर्ट है डायमंड हार्बर का, उसके जो जुडिशियल ऑफिसर है वो लिखते हैं कि चौ अभी रविवार को 8 तारीख को, 8 सितंबर को लगभग रात को 1 बजे जो होम गार्ड होते हैं आवासीय परिसर के, जहां जजेस रहते हैं, उनके आवासीय परिसर के होम गार्ड ने आके वहां के एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज को कहा कि दो लोग परिसर में घुस के आए हैं, पुलिस की साजिश से घुस के आए हैं और बिजली काटने की आपके घर की साजिश चल रही है। बिजली काटने के पश्चात आप लोगों के ऊपर हमला भी हो सकता है। जब रात के 12-1 बजे इस प्रकार की खबर आएगी तो स्वाभाविक है जजेस चिंतित होंगे। उन्होंने वहां के ऑफिसर इंचार्ज को, डायमंड हार्बर के ऑफिसर इंचार्ज को तलब करने की कोशिश की, मगर आधे घंटे तक ऑफिसर इंचार्ज नहीं आए। बड़े स्पष्ट रूप से इस चिट्ठी में बयां किया गया है और लिखा गया है कि जजेस बहुत घबराए हुए थे। कहीं ना कहीं जो दो मिसक्रिएंट थे, कोट अनकोट मिसक्रिएंट शब्द का इस्तेमाल किया गया है। एक पुलिस अधिकारी का नाम और मोबाइल नंबर भी लिया गया है, नाम उसका कुमारेश दास है, मोबाइल नंबर मैं यहां डिस्क्लोज करूंगा नहीं, मगर नाम और मोबाइल नंबर लिखा गया है। जजेस ने लिखा है कि यह पुलिस अधिकारी उन दो मिसक्रिएंट को लेकर आया था, उन दो बदमाशों को लेकर आया था और उसे निर्देशित किया गया था लोकल डायमंड हार्बर के थाने से कि आप इन दोनों को गुपचुप आवासीय परिसर में, जजेस के आवासीय परिसर में प्रवेश करवा दीजिए बिना इनके नाम को रजिस्टर करवाए, ताकि ये जाके हमारी बिजली काट सके और बदमाशी कर सके, हमें मार सके। They were trying to instill fear into the judiciary. This is what is written in the letter. Judiciary के अंदर न्यायाधीश, जो न्याय प्रक्रिया है और न्यायाधीशों के अंदर एक डर के भावना को उत्पन्न करने की चेष्टा इस कारण से दो लोगों को भेजा गया था और पुलिस अधिकारियों ने भेजा था। एक का तो नाम भी दिया गया है, दूसरे का नाम नहीं दिया गया है।
सीसीटीवी में सभी लोग स्पष्ट रूप से देख रहे हैं। आखिर ये हुआ क्यों? जजेस को क्यों डराया जा रहा है? ये जो आरजी कर मेडिकल कॉलेज में अभी जघन्य अपराध हुआ है एक बिटिया को लेकर, एक डॉक्टर को लेकर, उसके पश्चात जो लोग स्ट्राइक कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, डॉक्टर कर रहे हैं, आम जनता कर रही है, तो बंगाल की सरकार ने इनके खिलाफ स्ट्रिंजेंट पॉस्को एक्ट लगाया है। पहले ये ड्रग के ऊपर एनडीपीएल का केस लगाते थे, कोर्ट ने एनडीपीएल का केस बंद कर दिया है कि आप जितना ड्रग नहीं है बंगाल में उससे अधिक तो आपने एनडीपीएल के केस लगा दिए, तो अब ये पॉस्को का केस लगा देते हैं। तो पॉस्को का केस इन्होंने ये जो प्रोटेस्टिंग डॉक्टर्स हैं और कुछ कार्यकर्ता हैं उनके ऊपर लगाया जो आम जनता है, तो कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया कि ये केस निराधारित लग रही है, कोई आधार नहीं है, इसके आधार पर हम जुडिशियल कस्टडी या पुलिस कस्टडी नहीं दे सकते हैं। ये जजमेंट दिया कोर्ट ने। इस कारण से जुडिशियल ऑफिसर्स के ऊपर कहीं ना कहीं उनके मन में एक डर की भावना लाना, so that they become committed, so that they become surrendered in front of Abhishek Banerjee and Mamata Banerjee. आप सोच के देखिए, it is not just during emergency that the Congress party wanted a committed judiciary. Even under Mamata Banerjee's regime in West Bengal, they want a committed judiciary where the judges would be dictated by Mamata and Abhishek Banerjee. ये चिट्ठियां पब्लिक डोमेन में हैं, भारतीय जनता पार्टी ने भी इसे ट्वीट किया है, इसमें सारी स्पष्टताएं हैं। स्वाभाविक रूप से यह विषय अब हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार के पास गया है। हम सुप्रीम कोर्ट से भी अपील करते हैं, this is a matter of grave nature. The Supreme Court should also take cognizance of this issue of trying to instilling fear into the minds of the judicial officer of West Bengal, because there are people on the streets protesting against the heinous crime that was committed in RG Kar Medical College. इसमें हम अपील करते हैं और ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं। मैंने कहा दूसरा ए जिस पे आज हम अपने विषय को रखेंगे वो दूसरा ए है अपीजमेंट, तुष्टिकरण का। आज सुबह से ही टेलीविजन चैनलों पर किस प्रकार से शिमला में जो हिंदू संगठन है, आम जनता है, वो सड़कों पर उतरी हुई है। किस प्रकार से एक अवैध मस्जिद को लेकर वहां की जनता अपनी आवाज को बुलंद कर रही है, ये हम सब देख रहे हैं। बड़ा स्पष्ट है कि वह मस्जिद अवैध है। यह भी स्पष्ट है क्योंकि उनके खुद के मंत्री ने, कांग्रेस के मंत्री जो rural development minister Aniruddha Singh है, अनिरुद्ध सिंह जी ने सदन के पटल पे अभी चंद दिनों पहले कहा कि ये जमात के लोग कहां से आ गए, ये वो लोग हैं जो लड़कियों के ऊपर टिप्पणी करते हैं, लड़कियों को छेड़ते हैं। लव जिहाद के विषय में भी कहा, केवल दो परिवार थे इस एरिया में, अब 1900 परिवार आ गए हैं और इतना बड़ा एक अवैध मस्जिद बन के खड़ा हो गया है। ये खुद अनिरुद्ध सिंह जो उनके मंत्री है, उन्होंने कहा अनिरुद्ध सिंह जी के खिलाफ कांग्रेस ने ही मोर्चा खोल दिया है। उनके बाकी मंत्री अब अनिरुद्ध सिंह जी के खिलाफ बोल रहे हैं। जो अवैध है उसका जाना तय होना चाहिए। आश्चर्य का विषय है, जो म्युनिसिपल कोर्ट है, लोकल म्युनिसिपल कोर्ट, 45 बार, 45 times the municipal court has served notice to the masjid, to the mosque, to produce papers of legality. 45 bar notice जाने के पश्चात भी मस्जिद ने अभी तक लीगैलिटी की कोई कागज दाखिल कोर्ट में नहीं कराया है। उसके बाद भी कांग्रेस पार्टी का जो अपीजमेंट का रवैया है वह हम देख रहे हैं। इतना ही नहीं, ये जो मोहब्बत की दुकान है, Rahul Gandhi की मोहब्बत की दुकान, ये केवल हिमाचल प्रदेश में हिंदुओं के ऊपर लाठीचार्ज और टीयर गैस नहीं छुड़वा रही है। ये कर्नाटक में गणेश विसर्जन के समय गणेश मूर्ति के ऊपर चप्पल फिकवाने से लेकर पत्थर फिकवाने का काम भी कर रही है। यह है Rahul Gandhi के मोहब्बत के दुकान का आलम। होगा ही, अब इल्हान ओमार से मिलेंगे तो मस्जिदों से, जो अवैध मस्जिद है उससे प्यार तो होगा ही, और हिंदुओं के ऊपर लाठीचार्ज होगा ही। इल्हान ओमार कभी यह तो नहीं बताएगी कि अवैध मस्जिद के खिलाफ कार्यवाही करनी है। जिस बर्बरता के साथ हिंदुओं के ऊपर लाठीचार्ज हुआ है, भारतीय जनता पार्टी उसके खिलाफ आवाज बुलंद करती है। महिलाओं के साथ भी अत्याचार हुआ है पुलिस का, यह बर्बरता उचित नहीं है। हिंदुओं पर लाठीचार्ज, अवैध मस्जिदों का रिचार्ज, यह नहीं चलेगा। अपीजमेंट के अंतर्गत हिंदुओं पर लाठीचार्ज होगा और अवैध मस्जिदों का रिचार्ज होगा, यह ना तो जनता चाहती है और ना ही एक सभ्य समाज में कानून चाह सकती है। लोगों का नारा था कल, और मुझे लगता है लोगों के नारे में दम है। हिमाचल ने ठाना है देवभूमि को बचाना है, इसमें कोई बुराई नहीं है। जहां अवैधता रहेगी, और जैसे कि उनके मंत्री ने खुद कहा है कि लड़कियों के साथ दुराचार किया जाता है, यह उचित नहीं है। देवभूमि को बचाना ही पड़ेगा। और चंद दिनों पहले अखबारों में हमने पढ़ा कि किस प्रकार से कुछ समुदाय के लोगों ने वहां के लोकल बिजनेसमैन को मारा है। मुझे जहां तक नाम याद आ रहा है वो शायद यशपाल सिंह है। उनकी पिटाई की गई, और किन्होंने पिटाई की है? गुलनवाज, सरीक, सैफ अली, समीर, रिहान, दो परिवार से 1900 लोग हो जाते हैं, उन्हीं के मंत्री ने कहा है, और इस प्रकार लोकल बिजनेसमैन की पिटाई हो। आज वहां लोकलाइट सुरक्षित नहीं है, यह उचित नहीं है। This story of appeasement has to stop. The law should take its own course. और इसके साथ हम आज uh, तीसरे A, A for arrogance, the arrogance of being the leader of opposition. ये लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनने का जो एरोगेंस है Rahul Gandhi का, यह केवल पार्लियामेंट के अंदर नहीं झलकता है, उनकी बेवकूफी अमेरिका में भी झलकी है। और मुझे माफ करिएगा, मैं बेवकूफी शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं। मैं इसलिए बेवकूफी शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि मैं ही नहीं, करोड़ों हिंदुस्तानी जिस प्रकार की छवि हिंदुस्तान का दिखाया गया है अमेरिका में, हम उससे आहत हैं। ये राष्ट्रद्रोह का काम Rahul Gandhi ने अमेरिका में किया है। जब जाति से जाति को भिड़वाने का काम दूसरे राष्ट्र में किया जाता है, धर्म से धर्म को भिड़वाने का काम दूसरे राष्ट्र में किया जाता है, सिखों के ऊपर इस प्रकार की तल्ख टिप्पणी दूसरे राष्ट्र में की जाती है, तो ये देशद्रोह कहलाता है। और जब देशद्रोह होता है तो उसके लिए बेवकूफी शब्द का प्रयोग करना उचित होगा। मुझे तो बड़ा आश्चर्य लग रहा है, कुछ नेताओं ने कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के आवास गृह में उनके इनविटेशन पर गणपति जी की उपासना की, उनकी आरती हुई, उसको लेकर भी राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं, आप क्या चाहते हैं? आप क्या चाहते हैं? Can not the different pillars of democracy meet? Can not they converge? Should not they be friends? Should they be enemies? Should they not be talking to each other? Should they not extend a handshake? Should they not have courtesies extended towards each other? क्या आप सोचते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और भारत के प्रधानमंत्री कैसा व्यवहार दोनों का एक दूसरे के प्रति होना चाहिए? क्या एक दूसरे को देख के मुस्कुराना नहीं चाहिए? क्या एक दूसरे के प्रति सद्भाव नहीं होना चाहिए? This is the beauty of democracy. तभी तो हम दूसरे राष्ट्रों से अच्छे हैं। जिन राष्ट्रों में डेमोक्रेसी और लोकतंत्र नहीं है, उनमें किस प्रकार का व्यवहार जुडिशरी के साथ किया जाता है, और हमारे देश में काम करते समय अलग व्यवहार और काम से इलहदा, उससे अलग हटकर अलग व्यवहार, यही डेमोक्रेसी की खूबसूरती होती है। मुझे आश्चर्य होता है इस बात से कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से अगर देश के प्रधानमंत्री मिलते हैं उस पर आप आपत्ति करते हैं, और वहां अमेरिका जाके इल्हान ओमर से मिलते हैं उस पर आपत्ति नहीं है। जो पीओके के साथ खड़ा है, जो देश को बेचना चाहता है, जो हिंदुस्तान के विपरीत बुद्धि रखती है, उसके साथ मिलने से कोई आपत्ति नहीं है। चीन के राष्ट्राध्यक्ष प्रीमियर से मिलते हैं, शी जिनपिंग जी के साथ गुफ्तगू करते हैं और एमओयू चोरी चोरी चुपके चुपके देश को बेचने का करते हैं, उससे आपको आपत्ति नहीं है। जॉर्ज सोरोस से रात के अंधेरे में मिलकर भारत को टुकड़े टुकड़े में बांटने की कोशिश करते हैं, उससे आपको आपत्ति नहीं है। और देश के चुने हुए प्रधानमंत्री, देश के चुने हुए राष्ट्रपति, चुने हुए इनडायरेक्टली, और अगर सीजेआई, इन लोगों के बीच में इंटरेक्शन होता है तो आपको उससे आपत्ति होती है। यह कैसे आपत्ति हो सकती है? मुझे बहुत आश्चर्य लगता है और मुझे लगता है कि मुझे आईना दिखाना चाहिए। मुझे ऐसा भी समझ है कि शायद यह आपत्ति चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और प्रधानमंत्री के मिलने से नहीं है, यह आपत्ति गणपति पूजा से है। और स्वाभाविक है, chief justice of India Maharashtra से आते हैं, गणपति जी की उन्होंने उपासना रखी, उन्होंने बहुतों को बुलाया होगा और सभी गए होंगे। मगर जिस प्रकार से पहले डॉक्टर मनमोहन सिंह बतौर प्रधानमंत्री इफ्तार की पार्टी रखते थे, क्या उसमें चीफ जस्टिस नहीं आते थे? जब इफ्तार पार्टी में चीफ जस्टिस और प्रधानमंत्री मिल सकते हैं और बैठ सकते हैं, गुफ्तगू कर सकते हैं, they can break breads together, उस समय जब एक टेबल पर बैठ के दोनों की बात हो सकती है, वह भी एक त्योहार है, यह भी एक त्योहार है। दोनों त्योहारों के बीच यह पार्थक्यता क्यों है? और आज जैसे मैंने बेवकूफी शब्द का इस्तेमाल किया, वैसे ही मैं कहूंगा that there are some silly, sold out, so-called seculars who will object to such kind of courtesy visits. But the maturity of this great democracy is tall enough to bypass these kind of immature talks, these kind of, I would say, childish talks that is taking place right now in Indian polity. Thank you so much. अभी।
BJP.